नमस्कार, मेरा नाम बीना है और आप The India Top देखना शुरू कर चुके हैं। दिसंबर का महीना चल रहा है, कोरोना अभी पूरी तरीके से देश से गया नहीं है। ऐसे में बिहार की बात करें तो एक बार फिर आंकड़े जो है डराने लगे हैं। पहले के आंकड़े की बात करें तो काफ़ी कम थे और इन सात दिनों में सैंतीस नए मामले कोरोना के आए हैं। ऐसे में नए वेरिएंट Omicron का डर भी पूरे देश में लोगों को सताने लगा है। सरकार भी चिंतित है कि किस तरह इस पर जो है रोक लगाया जाए, कोरोना को बढ़ने से जो है रोका जाए। ऐसे में बिहार सरकार चिंतित है और लगातार इस तरह के निर्देश दिए जा रहे हैं कि जो भी लोग बाहर से आ रहे हैं उन पर सख्त जो है नज़र रखी जाए और उनका जांच कराया जाए। हालांकि लक्ष्य जो रखा गया है सरकार की ओर से उस पर जो है स्वास्थ्य विभाग अभी तक खड़ा नहीं उतर पाया है। ऐसे में आपको बता दें कि Lockdown तो अभी नहीं लगेगा, ऐसा जो है ऐलान कर दिया गया है, लेकिन कोरोना को लेकर नए गाइडलाइन जारी कर दिए गए हैं और अब जो है इसका सख्ती से पालन कराया जाएगा, क्योंकि Omicron जो है नया वेरिएंट कोरोना का, इसको लेकर तमाम जो है देशों में ये फैल चुका है और गंभीरता इसकी जो है खतरनाक होती नजर आ रही है। आपको बता दें कि डब्ल्यू एच ओ ने भी ये बयान जारी कर दिया है कि कोरोना के पहले फेज और दूसरे फेज से भी खतरनाक होने वाला है तीसरा फेज, क्योंकि Omicron जो है 10 से 15 गुना ज़्यादा रफ्तार से बढ़ेगा और अभी तक इस पर जो है पूरी रिसर्च सामने नहीं आई है कि इसको किस तरह से रोका जा सकता है। तो हमें पहले के दिशा निर्देश पर ही काम करना होगा और जिस तरह हमने कोरोना के पहले फेज और दूसरे फेज में जो है लोगों को बचाया है, अपने आप को बचाया है, उसी तरह हमें फिर से जो है कोरोना गाइडलाइन का पालन करना होगा और अपने और अपने परिवार को बचाना होगा। तो चलिए आपको बताते हैं कि किस तरह के दिशा निर्देश बिहार सरकार द्वारा जारी किए गए हैं और अब आपको किन किन नियमों का पालन एक बार फिर से करना होगा, अपनी जान की रक्षा करनी होगी और लोगों को कोरोना होने से, इस वेरिएंट के नए वेरिएंट को होने से बचाना होगा। देश में कोरोना के नए वेरिएंट Omicron के बढ़ते केस को लेकर बिहार सरकार खासा चिंतित है। सीएम नीतीश कुमार सहित स्वास्थ्य विभाग के मंत्री और तमाम अधिकारी इससे निपटने की तैयारी में जुटे हैं। मुख्यमंत्री स्तर पर इस बात की समीक्षा की जा रही है कि किस तरह से लोगों को कोरोना के नए वेरिएंट Omicron से बचाया जा सके। सरकार की तरफ से फिलहाल Lockdown तो नहीं लगाया जाएगा और ना ही कोई कर्फ्यू लगाई जाएगी, बल्कि कोरोना गाइडलाइन को और सख्त किया जाएगा। बिहार सरकार नए वेरिएंट को देखते हुए आम लोगों के लिए और खास लोगों के लिए गाइडलाइन तैयार करने वाली है। फिलहाल इस Omicron की समीक्षा की जा रही है, इसके बाद ही गाइडलाइन को अंतिम रूप दिया जाएगा। हालांकि एक दिसंबर से पंद्रह दिसंबर तक गृह विभाग की तरफ से जारी गाइडलाइन में बाजार, पार्क, शिक्षण संस्थान, हवाई अड्डे, बस अड्डे, रेलवे स्टेशन, शादी ब्याह, श्राद्ध को ध्यान में रखा गया है। बिहार सरकार के आधिकारिक सूत्रों के मुताबिक Omicron को लेकर गाइडलाइन सख्त बनाया जा रहा है। और आपको बता दें कि इससे पहले भी हमने आपको एक खबर बताई थी जिसमें ये बताया था कि किस तरह कोरोना के Lockdown के अनलॉक एट के जो है नए नियम जारी किए गए थे और एक बार फिर जो है इसी तरह के नियम जारी किए गए हैं। नए वेरिएंट को देखते हुए मास्क सबसे ज़्यादा ज़रूरी है। अब लोगों को मास्क पहनना अनिवार्य किया जाएगा। इसको लेकर सरकार सख्त होगी, प्रशासन की तरफ से इसकी निगरानी की जाएगी। हम आपको बता दें कि कोरोना का जब पहला और दूसरा फेज था और त्रासदी थी पूरे देश में, तब हमने काफ़ी निडरता से इसका सामना किया और कोरोना को हराया। उस समय हम लगातार मास्क पहनते थे, बाहर जाते थे तो अपने आप का ख्याल रखते थे कि किस तरह हम कोरोना से बच सके। लेकिन बीते कुछ दिनों से जब से कोरोना के मामले कम आने लगे हैं तो हमने लापरवाही बरतनी शुरू कर दी है और मास्क, सैनिटाइजर और तमाम जो हम डिस्टेंस मेंटेन करते थे उसको भी भूलते जा रहे हैं। तो ऐसे में इन सभी बातों का एक बार फिर से ध्यान देना ज़रूरी हो गया है ताकि हम कोरोना के नए वेरिएंट Omicron से बच सके और अपने परिवार, अपने समाज को भी बचा सके। आपको बता दें कि सभा, समारोह, शादी ब्याह आयोजन, श्राद्ध जैसे कार्यक्रमों के लिए संख्या निर्धारित की जाएंगी। साथ ही इन सभी जगहों पर कोविड प्रोटोकॉल को लेकर सख्ती बरती जाएगी। पार्क, रेस्टोरेंट, सिनेमा हॉल जैसे जगहों पर स्थानीय प्रशासन की तरफ से संख्या निर्धारित कर लिया जाएगा। कोविड नाइन्टीन प्रोटोकॉल के मुताबिक लोग यहाँ जाएंगे। स्कूली बच्चों के लिए बिहार सरकार ने ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों का ऑप्शन स्कूल की तरफ से देने का निर्देश जारी कर दिया है। समीक्षा के बाद इनमें और भी संशोधन किया जा सकता है। हाई स्कूल और कॉलेजों के लिए जरूरत पड़ने पर निर्देश जारी किए जाएंगे। वहीं बाहर के यात्रियों पर नजर विशेष तौर पर रखा जाएगा। इसको लेकर हवाई यात्रा करने वाले यात्रियों और या रेल से यात्रा करने वाले यात्रियों पर विशेष निगाह रखी जाएगी। इसको लेकर अलग से गाइडलाइन जारी की जाएगी। प्रशासन की तरफ से हवाई अड्डा, रेलवे स्टेशन, बस स्टैंड पर मुहिम चलाकर कोरोना की जांच कराई जाएगी। बिहार सरकार लगातार जो है ऐसे लोगों पर नजरें बनाई हुई है। लगातार सरकार जो है समीक्षा बैठक कर रही है कि किस तरह कोरोना के नए वेरिएंट से बिहार वासियों को बचाया जा सके। आपको क्या लगता है? आप भी अपने सुझाव हमें कमेंट के जरिए दीजिए। इसके साथ ही अगर अब तक आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब कर ले और ऐसे अन्य तमाम खबरों के लिए बने रहे The India Top के साथ। धन्यवाद।